दोस्तों, फिनलाइंड को जीलो का देश क्यों कहा जाता है? दुनिया का सबसे बड़ा ओला कब और कहां गिरा था? सबसे पुराना जन्डा किस देश का है? और सबसे ज्यादा मुर्डर किस देश में होते हैं? ऐसे ही इंट्रेस्टिंग और अमेजिंग फैक्ट देखने के लिए वीडियो के अंपतक बने रहे हैं तो चलिए शुरू किया जाए फैक्ट नमबर टेन यह तो संभवत हर ब्यक्ति जानता है कि रूस दो महादीपों में फैला हुआ है बट सायद ही आपको पता होगा कि मध एसियाई देश अजरबैजान भी दो हिस्सों में यूरोप और एसिया के बीच स्थित है यहां देश का 6.9000 वर्ग कीमी का इलाका यूरोप में आता है जबकि इसका कुल 86.6000 वर्ग कीमीटर का छेतरफल एसिया में पड़ता है और जारजिया भी यूरोप और एसिया के बीच फैला हुआ है फैक्ट नम्बर नाइन फिनलैंड यूरोप महादीप का एक देश है जिसका छेतरफल 3,38,440 वर्ग कीमीटर है आपने कहीं न कहीं तो जरूर सुना होगा कि फिनलैंड जीलो का देश है बट फिनलैंड को यूही नहीं जीलो का देश कहा जाता है क्योंकि इस देश में 1,87,888 जीले हैं ओ माई गॉड यह जीले फिनलैंड की खुबसूरती में चार चांद लगा देती है हैक नमबर एट हर देश का एक जंडा होता है जो देश के राष्टी धोज की रूप में जाना जाता है हमारे भारत देश का राष्टी धोज 22 जुलाई 1947 को आस्तित में आया था बट क्या आपको पता है कि दुनिया में सबसे पुराना जंडा डेनमार्क का है जो तेरामी सदी से आस्तित में है रियली अमेजिंग एक नमबर सेवन हर व्यक्त को किसी न किसी कारणवस गुस्सा जरूर आ जाता है जिसमें वह अपना आपा खो देता है बट हियूमन साइकोलोजी के अनुसार गुस्सा होने के तुरंत बाद आईने में देखने की आदट डाले निश्चित तोर पर आप हस पड़ेंगे अगर हसी नहीं आई तो भी आपका गुस्सा सांत जरूर हो जाएगा ट्राई इट हैक नमबर सिक्स हर महीने में एक दिन पूडिमा का होता है पूडिमा का दिन परतेक महीने में तब यानि दिन तिर्थ का होता है जब पूडिमा होती है बट क्या आपको पता है, हरवरी 1865 में इकलावता ऐसा महीना इतिहास में रिकार्ड किया गया है, जिसमें उडिमा नो आई हूँ हैक नमबर फाइप, बहुत सारे व्यक्तियों को केला खाना अच्छा लगता है बट खास बात यह है कि केला अन्य फलों की तुलना में सस्ता भी होता है केला सबसे ज्यादा एनरजी देने वाला फल है, बट सायद ही आपको पता होगा कि दो केले में 90 मिनट तक कड़े बयाम करने के लिए उर्जा होती है और तो और केले को खुशी देने वाला फल भी कहा जाता है हैक नमबर थिरी, जब बरसात होती है तो बरसात में पानी के साथ साथ कभी कभी ओला भी गिरने लगता है जिन से भसलों को भारी नुक्सान पहुंचता है बट क्या आपको पता है कि दुनिया में अब तक का सबसे भारी ओला बांगला देश में सन 1986 में गिरा था इस ओले का वजन तकरीगन एक किलोग्राम था रियली अमेजिंग एक नमबर तू लीबिया उत्तरी अमेरिका का एक देश है जिसका छेत्रफल करीब 1,80,000 वर्ग किलोमीटर है बट दुनिया में लीबिया एक ऐसा देश है जहां रेत ही रेत है लीबिया के कुल छेत्रफल के 90 परतिशत हिस्से में रेगिस्तान है यह दुनिया का सत्रहवा सबसे बड़ा देश है बट रेगिस्तान की अधिकता के कारण यहां की जनसंख्या मात्र संतावन लाग है हैक नमबर वन हर देश में अपराध होते हैं जिन्हें रोकने के लिए वहां की सरकार कई कदम उठाती है बट बड़े ही सर्म की बात है कि मर्डर के मामले में भारत सबसे आगे है यहां दुनिया के सबसे ज़्यादा मर्डर किये जाते हैं 2019 के आकड़ी के अनुसार प्रति दिन भारत में अस्तन 89 मर्डर के मामले दर्ज किये गए थे जिसमें आज भी ज्यादा सुधार नहीं आया है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले थैंक्स फारवाची